नमस्कार, आज का हमारा विषय है Simian line अर्थात कपि रेखा। तो दोस्तों, Simian line क्या होती है? देखिए, अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में देखेंगे तो आपको मुख्य रूप से तीन रेखाएं देखने के लिए मिलेंगी। कौन-कौन सी तीन रेखाएं देखने के लिए मिलेंगी? एक आपकी जीवन रेखा, इसी के साथ जुड़ करके चलती हुई आपको बुद्धि रेखा दिखेगी और यहां से आपकी हृदय रेखा दिखेगी। लेकिन दोस्तों, ये जो Simian line है ये आपको इस प्रकार से नजर आती है। मैं आपको बताता हूं, अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में देखेंगे तो कुछ लोगों के हाथ में ये जो रेखा है इस प्रकार से मिलेगी आपको, बिल्कुल सीधी। इसमें क्या होगा, आपकी जो हृदय रेखा है और जो आपकी बुद्धि रेखा है, ये दोनों रेखाएं एक साथ जुड़ करके एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र तक पहुंचेंगी। तो यही जो रेखा है इसी को हम Simian line कहते हैं, अर्थात कपि रेखा कहते हैं। तो बहुत से लोगों के मन में एक प्रश्न रहता है कि इस रेखा के अच्छे प्रभाव होते हैं, बुरे प्रभाव होते हैं, ये किस प्रकार की रेखा है, क्या हमारी हृदय रेखा ही नहीं है, या इस प्रकार के प्रश्न लोगों के अंदर रहते हैं। तो आपको मैं इस वीडियो में इसी रेखा के विषय में बताऊंगा जिन लोगों के हाथ में ये Simian line रहती है। देखिए, ये जो Simian line है ये आपको हर व्यक्ति के हाथ में अलग प्रकार की नजर आएगी। तो इसके अलग-अलग प्रकारों के विषय में भी मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों, किसी व्यक्ति के हाथ में Simian line को देखने से पहले हमें ये देखना होगा कि ये जो लाइन आप देख रहे हैं ये वास्तविकता में Simian line है कि नहीं है। तो इसके लिए आपको बहुत गौर से इस रेखा की तरफ देखना पड़ेगा। तो अगर आप देखते हैं किसी व्यक्ति की जो बुद्धि रेखा है वो जीवन रेखा जितनी ही मोटी है, अर्थात इस रेखा और इस रेखा की मोटाई में किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं है। तो दोस्तों, इस रेखा को हम Simian line नहीं कहेंगे। ऐसी जो रेखा होगी ये व्यक्ति की बुद्धि रेखा ही है, यहाँ पे व्यक्ति की जो हृदय रेखा है वो नहीं है। तो ऐसे जो व्यक्ति होंगे अपने हृदय के स्थान पे अपनी बुद्धि मात्र का उपयोग करेंगे, किसी प्रकार के इमोशनल ऐसे लोग नहीं होते हैं। अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होते हैं किसी प्रकार से भी इमोशनल डिसीजंस लेने वाले नहीं होते हैं। हर प्रकार का जो डिसीजन होगा ये अपनी बुद्धि के द्वारा लेंगे। इसके सिवाय अगर आप देखते हैं किसी व्यक्ति के हाथ में ये रेखा यहां से इस प्रकार चलती है और यहां तक पहुंच जाती है और इसकी जो मोटाई है जीवन रेखा के लगभग बराबर है। तो देखिए ये जो रेखा है इसको भी हम Simian line नहीं कहेंगे। इस व्यक्ति के पास बुद्धि रेखा नहीं है। तो देखिए ऐसे जो व्यक्ति होगा वो इमोशनली ज्यादा डिसीजंस लेने वाला होता है, अर्थात दूसरे व्यक्तियों के इमोशंस में आकर अपने डिसीजंस लेता है। किसी भी डिसीजन को लेने के लिए अपनी बुद्धि का उपयोग नहीं करेगा, इसको जो भी डिसीजन लेना होगा इमोशनल होकर लेगा, जिसके कारण से ऐसे व्यक्तियों को बहुत ज्यादा दुखों का सामना करना पड़ता है। तो इस प्रकार की प्रवृत्ति ऐसे लोगों की रहती है जिनकी मात्र इस प्रकार की हृदय रेखा रहती है। इसके पश्चात अगर आप देखते हैं किसी व्यक्ति के यहीं से एक रेखा इस प्रकार निकली है, ये जो रेखा है बहुत मोटी है, ऐसा लगता है मानो कि तीन या चार रेखाओं से मिलकर के ये रेखा बनी है। ये जो रेखा है आपकी जीवन रेखा से बहुत अधिक मोटी है। तो दोस्तों इसी लाइन को हम क्या कहते हैं, Simian line कहते हैं। तो इसकी पहचान क्या हुई कि ये जो रेखा है बहुत ज्यादा मोटी होगी, इस प्रकार लगेगी कि दो या तीन रेखाओं से मिलकर के ये रेखा बनी है। तो इस प्रकार की रेखा अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में देखेंगे तो ही आप मात्र कहेंगे कि इस व्यक्ति के हाथ में Simian रेखा है। तो इस रेखा को लेकर के अलग-अलग शास्त्रज्ञों के अलग-अलग विचार हैं। कुछ जो शास्त्रज्ञ हैं उनका विचार है कि ऐसे जो व्यक्ति होते हैं जड़ बुद्धि होते हैं, क्योंकि ये बंदर रेखा है तो इस प्रकार से बंदर की प्रकृति वाले ही ऐसे लोग होते हैं, अर्थात जड़ बुद्धि वाले होते हैं, थोड़े शरारती से व्यक्ति ऐसे होते हैं। इसके सिवाय कुछ जो शास्त्रज्ञ हैं वो कहते हैं कि ऐसे जो व्यक्ति होते हैं बहुत बुद्धिशाली होते हैं, जीनियस ऐसे लोग होते हैं। तो अलग-अलग शास्त्रज्ञों के अलग-अलग मत हैं इस विषय को लेकर के। तो दोस्तों देखिए ये दोनों ही मत गलत नहीं है। तो आवश्यक रूप से जो भी शास्त्रज्ञ किसी विषय में कहता है अपने अनुभव के आधार पर रहता है। तो निश्चित रूप से कुछ-कुछ गुण आवश्यक रूप से इनमें जड़ बुद्धि वाले भी होते हैं और कुछ गुण जो होते हैं बहुत बुद्धिशाली व्यक्तियों वाले भी रहते हैं। तो दोस्तों देखिए ये जो रेखा है आपकी बुद्धि रेखा और आपकी हृदय रेखा को मिलकर के बनी है। तो इसी कारण से ऐसे जो व्यक्ति होते हैं डिसीजन पावर वाले होते हैं, अर्थात ऐसे व्यक्ति जिस भी डिसीजन को लेते हैं अपनी बुद्धि और अपने हृदय को एक प्रकार से रख लेते हैं और फिर एक डिसीजन को ले लेते हैं।
ऐसे व्यक्तियों की जो विल पावर होती है वो भी बहुत अच्छी होती है। जो भी ये व्यक्ति करना चाहेंगे आवश्यक रूप से कर लेंगे, क्योंकि विल पावर इन व्यक्तियों की बहुत ही अधिक स्ट्रांग रहती है। इसके सिवाय ऐसे जो व्यक्ति होते हैं थोड़े से गुस्से के स्वभाव वाले भी होते हैं, गुस्सैल ऐसे जो लोग होते हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि देखिए, व्यक्ति के जितने भी पर्वत हैं वो सब के सब बढ़ जाते हैं, लेकिन कौन सा पर्वत कम हो जाता है? व्यक्ति का मंगल पर्वत कम हो जाता है, जिसके कारण से इन व्यक्तियों के अंदर मंगल के जो गुण होते हैं वो कम हो जाते हैं। इनके अंदर अन्य जो ग्रह हैं इनके गुण बढ़ जाएंगे, जैसे गुरु के, शनि के, सूर्य के, बुध के, इन सभी गुणों के इनके अंदर वृद्धि हो जाएगी, लेकिन व्यक्ति के अंदर मंगल के जो गुण होंगे वो कम हो जाते हैं। तो अगर मंगल पर्वत संकुचित हो गया है तो निश्चित रूप से ऐसे जो व्यक्ति होंगे उनके अंदर संकुचित मंगल पर्वत वाले जो व्यक्तियों के अवगुण होते हैं वो आ जाते हैं। अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होते हैं जरूरत से अधिक गुस्सैल होते हैं, छोटी छोटी बात पर आपको गुस्सा करते हुए नजर आ जाएंगे। कई बार अपने घर वालों के साथ भी बहुत बुरी तरह से लड़ाई झगड़ा ऐसे लोग कर लेते हैं। तो ये जो व्यक्ति होते हैं बहुत ही ज्यादा हठी स्वभाव वाले होते हैं। इनके व्यक्तियों के मन में कोई भी चीज आ गई तो उस कार्य को लेकर के हठ पकड़ लेते हैं। अगर इनकी हठ किसी अच्छे कार्य को लेकर के है तो निश्चित ही ये उस कार्य को करके हटते हैं, लेकिन किसी गलत कार्य को लेकर के इन्होंने हठ पकड़ ली तो दोस्तों ऐसे जो लोग होते हैं उस कार्य को भी करके छोड़ते हैं। इसके सिवाय ऐसे जो लोग होते हैं बदले का भाव रखने वाले होते हैं। अगर इस व्यक्ति को किसी ने गलत कह दिया, उस व्यक्ति से जब तक ये लोग बदला नहीं ले लेते हैं पीछे नहीं हटते हैं। इन लोगों के मन के अंदर ही हमेशा एक बदले का भाव बना रहता है। अगर किसी व्यक्ति ने इनके साथ कुछ भी गलत किया, बस सारा जीवन इनके लिए वो एक शत्रु की तरह बन करके रहता है। उसको कभी भी ये जो व्यक्ति हैं क्षति पहुंचाने का मौका मिलेगा छोड़ेंगे नहीं, क्षति आवश्यक रूप से पहुंचाते हैं। इसके सिवाय ऐसे जो लोग होते हैं अच्छा व्यवहारपूर्ण व्यक्ति भी होते हैं, अर्थात दूसरे व्यक्ति इनके साथ जैसा करते हैं वैसा ही ये भी दूसरे व्यक्ति के साथ करते हैं। अर्थात किसी व्यक्ति ने इनके साथ अच्छा किया है, निश्चित रूप से ये उस व्यक्ति के साथ भी अच्छा करते हैं, और उस व्यक्ति ने इसके साथ जितना अच्छा किया है उससे भी अधिक अच्छा ऐसे लोग उन व्यक्तियों के साथ करते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, अगर किसी व्यक्ति ने इनके साथ कुछ गलत किया तो उस व्यक्ति को तो ये बिल्कुल भी छोड़ते नहीं है। इसके सिवाय ऐसे जो लोग होते हैं निडर प्रवृत्ति के होते हैं, किसी भी कार्य को करने से कभी डरते नहीं हैं। क्यों? इन व्यक्तियों के अंदर जो रिस्क पावर होती है वो बहुत ही अधिक होती है। क्यों होती है?
मंगल पर्वत संकुचित हो गया। मैंने आपको बताया था कि मंगल पर्वत अगर किसी व्यक्ति का बहुत संकुचित हो जाता है तो ऐसे व्यक्तियों के अंदर भी जो रिस्क पावर होती है जरूरत से अधिक बढ़ जाती है। तो निश्चित ही ऐसे व्यक्तियों की जो रिस्क पावर होगी वो भी बहुत अधिक बढ़ जाती है, जिसके कारण से ऐसे जो व्यक्ति होंगे किसी भी कार्य को डर करके नहीं करेंगे। इसके सिवाय ऐसे जो लोग होते हैं थोड़ा हंसी मजाक करना ऐसे लोगों को अधिक पसंद नहीं होता है। बहुत ही ज्यादा सीरियस मिजाज वाले ऐसे लोग होते हैं। जब भी देखेंगे आपको थोड़े सा क्रोध, थोड़े से गुस्से में ऐसे लोग नजर आएंगे। इसके सिवाय ऐसे जो लोग होते हैं लेन देन के मामलों में अच्छे रहते हैं। अगर किसी व्यक्ति से कुछ भी लिया इन्होंने, निश्चित रूप से सूद समेत व्यक्ति को वापस करते हैं। अच्छे विश्वास पात्र ऐसे इंसान होते हैं। इन व्यक्तियों की जो मित्रों की संख्या आपको मिलेगी वो भी बहुत कम मिलेगी। ये मित्र भी बनाते हैं तो बहुत सोच समझ के बनाते हैं। ये मात्र उस व्यक्ति को अपना मित्र बनाएंगे जो कि मुसीबत के समय इनका साथ दे। ऐसे ही राह चलते किसी व्यक्ति को भी ये अपना मित्र नहीं बनाते हैं। जो भी व्यक्ति इनका मित्र होता है जीवन में जब भी इनको आवश्यकता पड़ती है इनकी सहायता करते हैं। अगर इनके मित्र को इस व्यक्ति की सहायता की आवश्यकता पड़ी है, निश्चित रूप से ये व्यक्ति भी बढ़ चढ़कर अपने उस मित्र की सहायता करते हैं। अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होंगे इनके मित्रों की संख्या तो कम रहेगी, लेकिन ये एक अच्छे मित्र होते हैं। दोस्तों, इस प्रकार मैंने आपको बताया, अगर किसी व्यक्ति के हाथ में आप इस प्रकार की Simian line देखते हैं तो उस व्यक्ति के अंदर किस प्रकार के गुण रहते हैं, किस प्रकार से उसके जीवन के ऊपर प्रभाव पड़ते हैं। मुझे लगता है आवश्यक रूप से आपको मेरे द्वारा बता दी गई जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए विषय के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। धन्यवाद दोस्तों।